क्या Delhi में आम आदमी पार्टी की सरकार गिरने वाली है? क्या केजरीवाल को सीएम पद से हटाया जाएगा? क्या Delhi में भाजपा अपनी सरकार बनाएगी? क्या भाजपा ने केजरीवाल के सभी विधायकों को अपने पाले में कर लिया है? जिस तरह से बिहार में खेला हो रहा है, वैसा Delhi में भी अंदर अंदर खेला चल रहा है। धुआं उठना शुरू भी हो गया है। आज तड़के आम आदमी पार्टी, उनके नेता और स्वयं मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अपना कुर्सी बचाने के लिए हर संभव कोशिश करते दिख रहे हैं। बात इतनी बढ़ गई है कि सुबह सुबह मंत्री आतिशी को प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाना पड़ गया है। इतना ही नहीं, स्वयं मुख्यमंत्री महोदय कह रहे हैं कि हमें मुख्यमंत्री से हटाने की कोशिश की जा रही है। केजरीवाल कह रहे हैं कि हमारे सात विधायकों को भाजपा खरीदने की कोशिश की है। सभी को 25-25 करोड़ रुपए का ऑफर भाजपा ने दिया है। केजरीवाल कहते हैं कि 25 करोड़ रुपए और भाजपा के टिकट से लड़ लड़वाने का लालच देकर सरकार को गिराने की कोशिश Delhi में चल रही है। बजाबते मंत्री आतिशी ने बिहार की सियासत में हो रहे पलटा पलटी के खेल को Delhi से जोड़ दिया है। तो क्या बिहार के बाद Delhi में भी सरकार पलटने वाली है? आपको एक एक बात बताएँगे, केजरीवाल जो आरोप लगा रहे हैं इसे इंकार भी नहीं किया जा सकता है। खुद मंत्री आतिशी ने बता दिया है कि आगे उनके साथ क्या होने वाला है। इस वीडियो में हर एक चीज, हर एक एक चीज को बताएँगे जिससे पता चल जाएगा कि बिहार वाला खेला Delhi में भी खेला जा रहा है। सियासत की खिचड़ी Delhi में भी पक रही है। 25 करोड़ रुपए वाले आरोप पर भाजपा ने भी अपने तमाम नेताओं और प्रवक्ताओं को फौज खड़ी कर दी है। केजरीवाल पर भाजपा की ओर से और भी चौतरफा हमले शुरू हो गए हैं। सब कुछ बताएँगे, इसलिए बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। खबर शुरू करने से पहले आप सभी को नमस्कार। आप देख रहे हैं Janmat Ki Pukar आर के जायसवाल के साथ। केजरीवाल सुबह ही भाजपा पर अब तक का सबसे बड़ा आरोप लगा दिया है। अब तक केजरीवाल की गिरफ्तारी की ही बात हो रही थी, लेकिन आज केजरीवाल सरकार गिराने की बात हो रही है, यानी धुआं उठना शुरू हो गया है। बस आगे आग लगना बाकी है। बिहार की सियासत में तो आग भी लग चुका है। अब उस आग पर पानी कौन डालता है, आरजेडी या बीजेपी, यह भी जल्द पता चल जाएगा। खैर, ऐसा ही आग Delhi में भी लग रहा है। केजरीवाल कहते हैं, पिछले दिनों भाजपा हमारे Delhi के सात एमएलए से संपर्क किया है और संपर्क ही नहीं किया है। केजरीवाल कहते हैं 25-25 करोड़ रुपए में उनके सात विधायकों को खरीदने के लिए ऑफर भी दिया गया है।
केजरीवाल कहते हैं सातों विधायकों को भाजपा ने लालच दिया है, कहा है कि सभी विधायकों को भाजपा का टिकट देंगे और चुनाव लड़वाएंगे। इतना ही नहीं, और सुनिए, केजरीवाल कहते हैं उनके विधायकों को भाजपा द्वारा कहा गया है कि कुछ दिन बाद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लेंगे, उसके बाद एमएलए को तोड़ेंगे। इक्कीस एमएलए से बात हो गई है और से भी बात चल रही है। उसके बाद Delhi में आम आदमी पार्टी की सरकार गिरा देंगे, आप भी आ जाओ, 25 करोड़ रुपए देंगे और बीजेपी की टिकट से चुनाव लड़वा देंगे। मतलब साफ है, सीएम केजरीवाल की माने तो Delhi में भी खेला चल रहा है। यदि आम आदमी पार्टी के विधायक को भाजपा अपने पाले में कर लेती है तो Bihar महाराष्ट्र की तरह Delhi में भाजपा की सरकार बन सकती है। लेकिन केजरीवाल यह भी कहते हैं कि सभी विधायकों ने भाजपा का ऑफर ठुकरा ठुकरा दिया है, सबने मना कर दिया। केजरीवाल कहते हैं उन्हें गिरफ्तार किसी शराब घोटाले की जांच के लिए नहीं किया जा रहा, बल्कि उनके गिरफ्तार का कारण Delhi में आम आम आदमी पार्टी की सरकार को गिराकर भाजपा की सरकार बनाने के लिए बड़ा षड्यंत्र रचा जा रहा है। जब हमने खुद सुबह सुबह सत्ता परिवर्तन की बात सुनी तो मंत्री आतिशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहुंचा। आम आदमी पार्टी के कार्यालय में आतिशी ने बताया कि उनकी सरकार भाजपा द्वारा गिराने की कोशिश की जा रही है। आतिशी की बात आपको सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले बता दूं कि मंत्री आतिशी के बाद आम आदमी पार्टी के विधायक दुर्गेश पाठक का भी बयान सामने आता है, जिसमें वे कहते हैं आम आदमी पार्टी को खत्म करने की साजिश में भाजपा का ऑपरेशन लोटस Delhi में शुरू हो गया है। विधायक दुर्गेश पाठक भाजपा को कहते हैं कहते हैं कि भाजपा का एक पैटर्न है, जहां चुनाव नहीं जीत पाते वहां ऑपरेशन लोटस चलाकर अपनी ऑपरेशन बनाते हैं। इसके बाद आपकी मुख्य प्रवक्ता प्रियंका कक्कर का भी बयान सामने आता है। वो कहती हैं कि जैसे रामायण में रावण ने माता सीता का अपहरण करने के लिए दूसरा रूप धारण किया था, वैसे ही आज भाजपा ईडी का रूप धारण कर फर्जी शराब घोटाले में अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करके Delhi में आपकी सरकार गिराना चाहती है। वे आगे कहती हैं, छल से Delhi की सत्ता कब्जाने के लिए भाजपा ने हमारे सात विधायकों से संपर्क किया है और उनको अपनी पार्टी में शामिल होने के लिए 25-25 लाख रुपए का ऑफर दिया है। आप देख रहे हैं कि किस तरीके से लगातार केजरीवाल के एक के बाद एक नेताओं का बयान सामने आ रहे हैं। इससे Delhi की सियासत में बड़ा खेला शुरू हो गया है। 25-25 करोड़ रुपए की बात हो रही है।
इस पर भाजपा ने तमाम नेताओं और प्रवक्ताओं की फौज खड़ी कर दी है। दिल्ली भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा से लेकर दिल्ली की विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष रामवीर सिंह बिधूड़ी, दिल्ली भारतीय जनता पार्टी की सचिव बांसुरी स्वराज ने भी केजरीवाल को बहुत कुछ कह दिया है। इतना ही नहीं, दिल्ली भाजपा की महामंत्री कमलजीत सहरावत का भी बयान सामने आया और मीडिया प्रमुख प्रवीण शंकर कपूर ने तो सीएम केजरीवाल को शैतान तो ही कह दिया है। वहीं बांसुरी स्वराज ने रामधारी सिंह दिनकर की कविता सुनाते हुए केजरीवाल को दावे को बेतुका बता दिया। मंत्री बांसुरी स्वराज कहती है कि जब नाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। यानी केजरीवाल की राजनीतिक कैरियर अब नाश हो रही है, इसलिए केजरीवाल का विवेक काम नहीं कर रहा है। वहीं दिल्ली भाजपा अध्यक्ष ने केजरीवाल को हताश, निराश और मानसिक दिवालियापन बता दिया है। भाजपा दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष महोदय कहते हैं कि केजरीवाल का हिम्मत है तो उन सात विधायकों का नाम बताएं जिसने बताया है कि उन्हें 25 करोड़ का ऑफर भाजपा ने दिया है। इस तरह से भाजपा केजरीवाल को घेर रही है। वहीं केजरीवाल ने जाहिर कर दिया है कि Delhi में भी अब खेला शुरू हो रहा है। फिलहाल Bihar में उठा पटक की राजनीति जारी है। नीतीश बाबू अभी तक पत्ते नहीं खोले हैं कि वो किस तरफ जा रहे हैं। सूत्रों और कयासों के हवाले कई खबरें बन रही है, बनाई जा रही है। इसी बीच Delhi की सियासत में जोड़ तोड़ की बातें पूरे देश की राजनीति को हिला कर रख दिया है। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। मिलते हैं किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।